नमस्कार दोस्तों, मैं pardeep pahal। आज हम बा, बात करने वाले हैं भारत के महान समाज सुधारक, विचारक और arya samaj के संस्थापक maharshi dayanandsaraswati जी के बारे में। उनका जन्म 12 फरवरी 1824 को गुजरात के एक ब्राह्मण परिवार में हुआ, जो शिव भगत थे। और उनके बारे में एक जो है कहानी बहुत प्रचलित है कि एक बार जो है वो शिव की पूजा कर रहे थे, महाशिवरात्रि का दिन था और शिव की पूजा करते समय शिव पर चढ़ाई हुई प्रसाद जो है उसके उनके लिए जो चढ़ाई हुई प्रसाद को एक चूहिया खा रही थी। तो उन्होंने एक विचार आया कि अपने पिताजी से पूछा कि शिव में इतनी शक्ति भी नहीं है कि इस प्रसाद को जो है ये चूहिया खा रही है और इनको ये हटा नहीं सकते हैं। तो उसका उनके पिताजी के पास कोई जवाब नहीं था। तो उस ये चौदह वर्ष की उम्र की बात कर रहा हूँ मैं केवल, और ये विचार उम्र के साथ साथ और बढ़ते गए। बात है 1846 की, तब इन्होंने इन विचारों को इतना ज़्यादा एक तरीके से अपने दिमाग में जो है पैदा किया कि उनको अपने घर से भागना पड़ा और वो उत्तरी भारत के बहुत सारी जगह पर, अलग अलग जगह पर अलग अलग संतों के पास पहुँचे, लेकिन उनको जन्म और मृत्यु के बारे में, उनमें उनके बीच में अंतर के बारे में कोई भी ज्ञान की प्राप्ति नहीं हुई। लेकिन एक दिन आया और वो मथुरा में जो स्वामी विरजानंद दांडीसा की बात करते हैं, तो उनके वहाँ पहुँचे और उनको उनको उन्होंने अपना गुरु बनाया। और ये वही गुरुजी हैं जिनसे उनको वेदों की का ज्ञान प्राप्त हुआ और आगे जा कर के इन्होंने वेदों की ओर लौटो लौटो ये ज्ञान दिया, लोगों को ये विचार दिया कि वेदों की ओर लौटना चाहिए, हमें दोबारा से वेद के बारे में हमें जानना चाहिए। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ, उनका जन्म उस समय पर हुआ था जिस समय पर लॉर्ड मैकाले ये कह रहा था कि भारत में भारतीय जो संस्कृति है, भारतीय जो लोग हैं, वो उनकी आस्था, उनकी जो कल्चर, उनकी जो संस्कृति है, उनके जो विचार हैं, वो इतने सुदृढ़ हैं कि उनको आप बहुत लंबे समय तक अपने जो ब्रिटिश इसने कंपनी है, ब्रिटिश गवर्नमेंट है, वो अपने अधिकार क्षेत्र में नहीं रख सकती हैं। तो सबसे पहले आ, उन भारतीयों के में, उनके विचारों में, उनके विचारों को इतना ज़्यादा हीन कर दिया जाए कि उनको ये लगना चाहिए कि हमें अंग्रेजी सभ्यता या वेस्टर्न कल्चर है उसको अपनाना चाहिए, ठीक है। और उसी का नतीजा था कि 1835 में लॉर्ड मैकाले ने ये कहा था कि हमारे यहाँ देश में, भारत देश में सारे सरकारी कामकाज में अंग्रेजी को अनिवार्य किया गया था। मैं maharshi dayanandsaraswati के बारे में बात करना चाहता हूँ कि ये कहा सरदार वल्लभ भाई पटेल के ने इनके बारे में कि भाई स्वराज का सबसे पहले नारा तो इन्होंने ही दिया था, ठीक है। बाद में बाल गंगाधर तिलक या अन्य जो है बहुत बड़े बड़े पॉलिटिशियन ने इनको फॉलो भी किया है। और एक बार अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, आपने कभी सुना नहीं होगा कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को शुरुआत करने में, मतलब उसका विचार देने में भी इनका नाम था, लेकिन ये आपको किसी टेक्स्ट बुक में नहीं मिलेगा। जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विचार चल रहा था तो एक बाबू कुंवर सिंह से मिले। बाबू कुंवर सिंह बोले कि इनको कि जो है maharshi dayanandsaraswati जी को कि क्या हम आज़ाद हो सकते हैं, क्या हमारे हमें स्वतंत्रता मिल सकती है? तो उन्होंने कहा कि यदि हमें गुलाम होने में सौ वर्ष लग गया है तो आज़ाद होने में भी हमें कम से कम सौ वर्ष और लगेगा। और वो आगे चल कर के वो बात, वो भविष्यवाणी है इनकी महर्षि दयानंद सरस्वती जी की, वो मतलब लगभग जो है सच साबित भी हुई और हम उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुए थे। आपको लगभग इसके बारे में आप अच्छे से जानते हैं। जब मैं महर्षि दयानंद सरस्वती के बारे में बात करूं तो इन्होंने अठारह सौ पचहत्तर में बॉम्बे में arya samaj की स्थापना करी और arya samaj की स्थापना करी तो उनके बहुत पाँच सात विचार हैं जिनके बारे में दो चार विचारों के बारे में बात करना चाहता हूं। उन्होंने कहा कि आप किसी भी धर्म को मानते हैं कि आप अपने धर्म को पूरी तरीके से मानें। आप जो हैं पाप और धोखा की बात करते हैं तो उसको आप बिल्कुल भी आप उसका साथ ना दें। और ये इस मामले में जब हम बात करेंगे तो ईसाई धर्म की जब हम बात करें, क्रिश्चियन धर्म की जो पुस्तक है बाइबल, उन्होंने इनके बारे में कहा है कि बाइबल में आ, कुछ अध्याय में पाप और धोखे के बारे में लिखा हुआ है जो बिल्कुल गलत है। इन्होंने बौद्ध धर्म के बारे में भी थोड़ा सा विरुद्ध बोला है कि बौद्ध धर्म तो ये कहता है कि वेद तो कुछ है ही नहीं, मतलब उन्होंने पूरी तरीके से वेदों को जो है गलत साबित कर दिया, ये भी इन्होंने कहा है। जब मैं इनके ज्ञान की बात करता हूँ तो इनका इतना अच्छा ज्ञान था कि सबसे पहले तो उन्होंने arya samaj के तहत हिंदी को प्रचार प्रसार करने में, या फिर आप आ, उस समय पर बहुत ज़्यादा जो ब्राह्मण जो थे वो बहुत ज़्यादा बलि चढ़वाने के ऊपर जब हम बात करेंगे तो उस पर जोर देते थे। तो इन्होंने कहा कि बलि को, खासकर हम गाय गाय की बलि की बात करते हैं तो उसको इन्होंने बंद कराने के लिए एक उसका विरोध किया बहुत ज़्यादा। और उस समय जब अठारह सौ पचहत्तर की बात करेंगे तो इन्होंने हिंदू और मुसलमानों को एक साथ लाने की कोशिश करी। बहुत ज़्यादा गैप नहीं था हिंदू मुसलमानों में उस समय पर, लेकिन उन्होंने और नज़दीक लाने की कोशिश करी और हिंदू और मुसलमानों दोनों दोनों एक मत थे कि गाय को हमें नहीं मारना चाहिए। लेकिन वो तो एक ब्रिटिश गवर्नमेंट की फूट डालो राज करो की नीति की जब हम बात करेंगे तो उसके तहत जो है हिंदू और मुसलमानों में इतनी दूरियां पैदा हुई बहुत ज़्यादा, और आज हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा ही दूरियां एक दूसरे के बीच में जो है पैदा हो रखी हैं। ये maharshi dayanandsaraswati ने जब अठारह सौ तिरासी की बात मैं बात कर रहा हूँ, जिस साल उनका निधन हुआ है, तो एक बार जोधपुर के राजा जो थे उन्होंने जो है इनका फॉलोअर बनना था, तो वो यहाँ पर उनको बुलाया गया जोधपुर में। तो वो जब गए तो वो वहाँ एक नृत्यांगना का जो है नृत्य का आनंद उठा रहे थे। तो उन्होंने देखते ही कहा कि कोई भी arya samaj का कोई व्यक्ति है जो arya samaj का फॉलोअर है उसको ऐसा नहीं करना चाहिए। तो उससे ऊपर वो नृत्यांगना जो है वो बहुत एक तरीके से क्रोधित हुई और उन्होंने रसोई में जा को रसोई को बोला, रसोई में जा कर के कि भाई आप इसके इनके दूध में जो है क्या मिला दें, जो है कांच मिला दें। और वो उन्होंने पी लिया। पी लिया तो उनको पता चला कि कांच मिला रखा है। तो एक टाइम के बाद जो है रसोई से पूछा गया कि कहा गया कि भाई साहब आपने कांच मिलाया है, तो उसने हामी भर दी। और हामी भरी तो उन्होंने कहा कि आप ये रुपये लीजिएगा और आप यहाँ से चले जाइए, नहीं तो यहाँ पर आपको बहुत एक तरीके से जो है महाराजा जो हैं महाराज साहब आपको दंडित कर सकते हैं। उनको इलाज के लिए माउंट आबू तक ले जाया गया, लेकिन उनका इलाज नहीं हो पाया और एक तरीके से उनका निधन हो गया। ये सनातन धर्म के बहुत बड़े प्रचारक की बात करेंगे maharshi dayanandsaraswati, इनके जो मृत्यु के जस्ट बाद की जब हम बात करेंगे तो आ, हमारे यहाँ डीएवी संस्थाएं पूरे देश भर में, लगभग उत्तरी भारत में बहुत सारी डीएवी संस्थाएं बनी और उसी हमारे देश में नहीं पूरे विश्व भर में बहुत सारे, खासकर हम साउथ एशिया की बात करते हैं तो उसमें बहुत सारे आ, जो है एक तरीके से डीएवी संस्थाएं की स्थापना करी गई और इनके विचारों को बहुत सारे क्रांतिकारी जो है हम एक तरीके से देशभक्ति लोगों, दो देशभक्त जो लोग थे उन्होंने उन्होंने भी इनको अपनाया। पॉलिटिक्स का इनका कोई भी दूर दूर तक वास्ता नहीं था। इन्होंने विधवा पुनर्विवाह जो है उसको जोर देने की बात कही, महिलाओं को शिक्षित करने की बात इनके द्वारा कही गई कि महिलाएं जो है शिक्षित होनी चाहिए, ठीक है। उन्होंने ये कहा था कि कोई भी पुरुष जब शादी करता है तो उसको सबसे पहले ये ध्यान रखना चाहिए कि जो वो जिससे शादी कर रहा है तो वो एक पढ़ी लिखी महिला है या नहीं है, उसके ऊपर उसको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। तो ये maharshi dayanandsaraswati थे जिनका अभी हाल ही में आज ही के दिन, मतलब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ पंद्रह फरवरी को, तो आज हरियाणा सरकार दूसरा शताब जन्म शताब्दी वर्ष इनका मना रही है और उसके लिए राज्य स्तरीय समारोह का आयोजन महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय रोहतक में किया जा रहा है। और वो महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी और यहीं पर ही महर्षि दयानंद पर शोध करने के लिए खंडपीठ की भी स्थापना हो रखी है। तो आज हमने maharshi dayanandsaraswati के बारे में बात करा, कैसा लगा आपको? ऐसे विचारों को या ऐसे इवेंट को हम करते रहें तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर हमें बताइएगा और अगला इवेंट किस पर होना चाहिए ये भी आप मुझे बता सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you, have a nice day, जय हिंद, जय भारत।